मिल का आपको बता दूँ कि चीनी मिल का इतिहास बहुत पुराना है। ये शायद आपको मालूम होगा कि एक दौलत राम जी करके नाम था उनका, वो चीनी मिल के ऑनर हैं, मारवाड़ी मारवाड़ी समाज से आते थे।
जी।
1933 के आसपास का शायद, जब अपना देश आज़ाद नहीं हुआ था ना, उसके पहले का ही चीनी मिल का अपन Motihari चीनी मिल का शुरू हुआ था, चल रहा था धीरे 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 धीरे।
जी Motihari चीनी मिल के बारे में। जी।
2002 के बाद से ना चीनी मिल की स्थिति खराब हो गई थी।
जी। जी।
रीजन क्या था कि हमारे बिहार में एक रिपोर्ट आया था उस वक्त, उसमें ऊख का, गन्ने का जो उपज था ना, वो कम होने लगा था और अदर स्टेट में अधिक हो रहा था, हमारे यहाँ कम हो रहा था। और उस समय चीनी मिल भी बहुत था हमारे यहाँ।
जी।
अब धीरे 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 चीनी मिल, वो तो प्राइवेट संस्था है ना, धीरे धीरे कर्ज में चला गया।
जी।
2002, 2004, चार के बाद से तो इतना कर्ज हो गया कि उनके जो स्टाफ थे उनको भी सैलरी देने के लिए पैसा नहीं रहा।
सैलरी
नतीजा क्या हुआ कि 2012 में जो चीनी मिल के मालिक थे उन्होंने हाथ खड़ा कर लिया और बोला कि अब हम नहीं हो पाएगा। उस वक्त 2012 में सड़सठ करोड़ के आसपास, जहाँ तक मुझे मालूम है, सड़सठ करोड़ के आसपास क्या था, सिर्फ और सिर्फ जो काम करने वाले थे उनका कर्ज था, और अदर कर्ज छोड़ दीजिए, अदर लोन छोड़ दीजिए।
जी।
इस सब चीज़ को देखा गया। अब इतना ना पैसा उसमें है और प्राइवेट जो आप, मेरा घर है और मेरे घर में आकर सरकार हमको बोल ही सकती है ना कि करो।
जी।
सरकार को इतना तो उतर संविधान में तो नहीं लिखा है कि हमको मार के भगा दे कि भाई मैं ले लूँगा, क्योंकि ये मेरा घर है।
जी।
तो कोशिश किया गया, बहुत बहुत कोशिश किया। अगला बोल रहा है कि नहीं हमसे नहीं हो पाएगा, चल ही नहीं पाएगा वो। और धीरे धीरे अब तो खैर मुश्किल है उसको करना। लोगों ने यहाँ तक बदनाम कर दिया कि चीनी मिल की बेच दिया, ये सब गलत है।
ज़मीन राधा जी।
अब प्राइवेट लोगों ने छेक लिया, जिस दिन सरकार उस पर लगेगी ना, जिस दिन सरकार लगेगी और जो चीनी मिल के मालिक आएंगे सबको खाली करना पड़ सकता है।
जी। जी।
वो कोई किसी का कोई नहीं लिया हुआ है, सब महज अफवाह है। और मैं आप, आपके माध्यम से बोलना चाहूँगा कि अफवाहों पर कभी ध्यान मत दें, आप सच्चाई में जाएं कि किसी चीज़ का सच्चाई क्या है।
तो लोगों के अंदर ही चर्चा चल रहा है कि राधा मोहन सिंह चीनी मिल के ज़मीन लिखा है।
नहीं नहीं, वो क्या करेंगे लिखवा कर, किसके लिए लिखवाएंगे?
जी।
मैं आपको बता दूं कि राधा जैसे राधा मोहन सिंह आपके पूर्वी चंपारण, चंपारण के महात्मा गांधी हैं।
जी।
मैं आपको दावे के साथ आपके चैनल के माध्यम से बोलना चाहता हूं कि चंपारण के गांधी हैं वो, कुछ नहीं है उनके पास।
जी।
भगवान एक ही चीज़ दिया है, वो दिया है चंपारण की जनता का सेवा करने की क्षमता, और उस क्षमता के बदौलत आज सत आठवां बार भी हमारे सेवा करने के लिए तत्पर हैं।
जी।
और मोदी जी ने फिर विश्वास जताया है, अगर नहीं किए रहते तो मोदी जी विश्वास नहीं जताते उनके ऊपर, समझ गए ना।
जी।
तो उनमें वही मेरिट है, बाकी जितनी सब आप सुन रहे होइएगा ना, ये सब गलत है, झूठ है।
जी। अच्छा, जाते जाते आखिरी सवाल, बीजेपी में आए हैं 2025 में कहीं से व्यवस्था है चुनाव लड़ने
नहीं, अब देखिए देखिए क्या है कि अभी तो हम लोग का एक ही टारगेट है 2024 का चुनाव।
जी। जी।
मोदी जी 400 पार और राधा मोहन चाचा जी चार लाख पार। उसके बाद हम कर्ज अभी तो ज्वाइन किए हैं कर्ज करता है मेहनत करेंगे तन मन धन से। बीजेपी बहुत बड़ी पार्टी है।
तो कल्याणपुर में तो आपका नाम है ना, इससे पहले भी आप निर्दलीय चुनाव लड़े हैं।
मैं मैं इस बात पर इसीलिए कुछ बोलना नहीं चाहूँगा कि मैंने बोला ना कि एक सभ्यता वाली पार्टी है, एक संस्कार वाली पार्टी है, एक कार्यकर्ता की मेहनत को समझती है।
जी।
अगर हमारा मेहनत में कहीं कुछ होगा, रियल में हमारे मेहनत में दम होगा, तो पार्टी जो हमको जगह देगी, जो स्थान देगी, उस स्थान को मैं तन मन से सेवा करूंगा और उस सेवा में लग जाऊंगा। बीजेपी के समाज साथ में जुड़ गया हूं और मेरी उम्मीद है, पूरा विश्वास है कि मैं बीजेपी के साथ ही अपना जीवन बिताऊंगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।